Hello students, welcome to SAAVAL CLASSES। कैसे हो आप लोग सभी? मेरा नाम है दीपक कुमार, SAAVAL CLASSES अबोहर से भारत की राजनीति के लेक्चर नंबर 24 में के साथ आज मैं आप लोगों के सामने लाइव हुआ हूं। अगर मेरी आवाज ठीक आ रही हो एक बार मुझे कमेंट करके बताएं। स्टार्ट करें आज के सेशन को हम लोग। आज के सेशन में दो टॉपिक्स मैं आप लोगों के साथ जो है वो डिस्कस करूंगा। सबसे पहला टॉपिक आप लोगों का आज होगा सार्क, जिसे South Asian Association for Regional Cooperation कहा जाता है। भारत और भारत के जो पड़ोसी मुल्क है इन सबका समूह सार्क कहलाता है। सार्क एक अंतरराष्ट्रीय संगठन है। मैं चाहता हूं कि आज वाला लेक्चर देखने से पहले आप सभी स्टूडेंट्स अगर दो टॉपिक्स की थ्योरी जानते हो तब देखना, नहीं तो आपको लेक्चर देखने का कोई फायदा नहीं होगा। आज का लेक्चर देखा जी, सबसे पहले तो सबको गुड इवनिंग भाई, सबको सत श्री अकाल, सबको welcome, सबका स्वागत। आज लेक्चर नंबर 24वां है और आज के लेक्चर को करने के लिए आप लोगों को कुछ टॉपिक्स आने चाहिए। जैसे पहला टॉपिक आप लोग सेल्फ स्टडी में करो सार्क, जिन्होंने Paid Group ज्वाइन किया हुआ था उनको मैंने करवा रखा है। बाकी सब स्टूडेंट्स वेरी इजीली आप लोग इसको यूट्यूब से भी कवर कर सकते हो, इंटरनेट से भी कवर कर सकते हो। SAARC, South Asian Association for Regional Cooperation. दूसरा टॉपिक एनपीटी, ये परमाणु ऊर्जा को ना यूज करने से संबंधित एक समझौता था, ये पढ़ना। भारत ने आज तक परमाणु ऊर्जा को लेकर जो दो एक्सपेरिमेंट जो किए हैं वो टॉपिक्स भी आप लोग पढ़ना। और निशस्त्रीकरण, डिसआर्मामेंट, पूरी दुनिया परमाणु जैसे खतरनाक हथियारों को खत्म करने के लिए समझौते करती है, डिसआर्मामेंट इसे बोलते हैं, ताकि मानवता के लिए अभिशाप है ये हथियार। ये चार टॉपिक आप लोग थ्योरी में खुद पढ़ना बहुत बढ़िया से, फिर आप लोगों को ये एमसीक्यू करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, चाहे एमसीक्यू कर लो उसके बाद कर लेना। शुरू करते हैं स्टूडेंट्स हमारे आज के सेशन को। सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने 27 क्वेश्चन है आज, बहुत बढ़िया से लास्ट तक मेरे साथ कनेक्टेड रहना। सो स्टार्ट करें। सबसे पहला क्वेश्चन, सार्क का गठन कब हुआ? सार्क, सार्क का गठन कौन से साल के अंदर हुआ? तो राइट आंसर है जी इसका डी, 1985। सार्क का गठन सन 1985 में हुआ था और सार्क को बनाने वाला या सार्क का आइडिया देने वाला जो देश था वो बांग्लादेश था। आप कह सकते हो कि सार्क किसके दिमाग की खोज है? बांग्लादेश की है वो, जो पहले पूर्वी पाकिस्तान भी हुआ करता था। South Asian Association for Regional Cooperation, जिसमें अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका इसके मेंबर हैं। दूसरा क्वेश्चन है, सार्क का हेडक्वार्टर कहाँ है? देखो सार्क की फुल फॉर्म आपको पता लग गई, और सार्क का गठन 1985 ईस्वी के अंदर हुआ था। 1985, 8 दिसंबर 1985। करेक्ट डेट भी अगर लिखना चाहो तो लिख लो, 8 दिसंबर 1985 के अंदर हुआ था। और सार्क का हेडक्वार्टर है जी नेपाल, काठमांडू में। नेपाल भारत के उत्तर में है, नेपाल की राजधानी है काठमांडू, जैसे भारत की दिल्ली है, पाकिस्तान की इस्लामाबाद है, अमेरिका की वाशिंगटन डीसी है, श्रीलंका की श्री जयवर्धनपुरा कोटे है। उसी प्रकार काठमांडू में सार्क का हेडक्वार्टर है। तीसरा क्वेश्चन, इस वक्त सार्क के करंट सेक्रेटरी जनरल कौन है? सेक्रेटरी जनरल होते हैं जी जो उस पूरे संगठन को चलाने का काम करते हैं। सार्क जैसा अंतरराष्ट्रीय संगठन जो है उसके सेक्रेटरी जनरल कौन है? Secretary general mainly basically head होता है इसका, जो पूरे अंतरराष्ट्रीय संगठन को रेगुलेट करता है, वो है जी इसाला रुआन। नाम याद कर लो, ये बिल्कुल करंट है सार्क के इसाला रुआन, ये सेक्रेटरी जनरल है, अभी इसी साल बने थे, आज से 6-7 महीने पहले। He is belongs to Sri Lanka. Bracket में जो नोट्स बना रहे हो वो लिख लेना। सार्क के जनरल सेक्रेटरी जनरल है, मार्च 2020 में आए थे, श्रीलंका से बिलोंग करते हैं, श्रीलंका। नेक्स्ट चौथा क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, सार्क संगठनों में कितने देश सार्क के मेंबर हैं? सार्क में कितने देश मेंबर हैं, ये आप लोगों ने बताना है। सार्क के कितने कंट्रीज जो है वो सार्क के मेंबर है? सारे ऑप्शंस आप लोगों के सामने है। 6 देश, 7 देश, 8 देश, 10 देश। कितने कंट्रीज जो है वो सार्क के मेंबर है?
सार्क भारत की जियोपॉलिटिकल लेवल पे it is a very important. मैं आपको मैप के अंदर भी दिखा देता हूँ जी, एक मिनट अपलोड करके। सार्क आठ देशों का समूह है जी, बिल्कुल सही बात है, ये आठ देशों का समूह है। ये है वो आठ देश जो आपको मैप पर दिखाई दे रहे हैं। इसमें से सबसे पहले नंबर पर हमारा प्यारा भारत, दूसरे नंबर पे पाकिस्तान, तीसरे नंबर पर अफगानिस्तान, ऐसे जोड़ दो, चौथे नंबर पे नेपाल, पांचवें नंबर पे भूटान, छठा नंबर बांग्लादेश का है, सातवां नीचे श्रीलंका का है, आठवां मालदीव का है। तो ये जो आठ देश आपको दिखाई दे रहे हैं ये सार्क कंट्रीज हैं। कितने देश जी? आठ देश। तो चौथे क्वेश्चन का राइट आंसर आ गया सी, आठ कंट्रीज, टोटल आठ देश जो है वो सार्क के मेंबर है। उन्नीस सौ पचासी में बना था, नेपाल में इसका हेडक्वार्टर है, सेक्रेटरी जनरल श्रीलंका का है। ठीक बात। पांचवा क्वेश्चन, इनमें से कौन सा देश है जो सार्क का मेंबर नहीं है? सार्क, सार्क अंतर, ये आपके सिलेबस में खास तौर पे लिखा हुआ है टॉपिक। सार्क का इनमें से कौन सा देश मेंबर नहीं है, ये आप लोगों ने बताना है। म्यांमार, भूटान, नेपाल या मालद्वीप। चार ऑप्शन है जी आपके सामने, म्यांमार, भूटान, नेपाल या मालद्वीप। तो सभी के राइट आंसर आ चुका है ए, म्यांमार, जिसे पहले बर्मा भी कहा जाता था, ये सार्क कंट्रीज का एक मेंबर नहीं है। राइट आंसर इज ए. बाकी भूटान भी है, नेपाल भी है, मालद्वीप भी है। राइट आंसर इसका ए आएगा जी, म्यांमार। छठवां क्वेश्चन देखो, इन चार जो नीचे देश लिखे हैं वो कौन सा देश है सार्क का जिसकी आबादी सबसे ज्यादा है? वैसे तो सार्क में भारत सबसे आगे है, पर जो नीचे मैंने चार ऑप्शन लिखे हैं इनमें से सबसे ज्यादा आबादी कौन से देश की है? ये चारों देश ही सार्क कंट्रीज के मेंबर हैं। इन चारों में सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है पाकिस्तान की, लगभग 20 करोड़ प्लस है ये, 20, 21, 22 के नेड़े होएगा। पाकिस्तान भारत के बाद दूसरा सबसे ज्यादा आबादी वाला देश है सार्क संगठन का। राइट आंसर इज बी. सातवां क्वेश्चन, एचडीआई। देखो एचडीआई इज वेरी इंपॉर्टेंट। वैसे तो ये इकोनॉमिक्स का कंसेप्ट है, मानव विकास सूचकांक कहा जाता है इसे, that is called human development index.
मानव विकास सूचकांक, ये एक तरह का नंबर होता है, ये एक तरह का नंबर होता है जो नंबर हमें हमेशा आउट ऑफ वन मिलता है। हर देश की एजुकेशन, हर देश की हेल्थ और हर देश की एजुकेशन को देखकर, हेल्थ को देखकर और लिविंग स्टैंडर्ड को देखकर इस नंबर को जो है वो डिजाइन किया जाता है। तो भारत दुनिया में एक सौ उनतीसवें रैंक पे आता है वैसे। तो आपको क्या लगता है ये जो चार देश आपके नीचे लिखे हुए हैं इनमें से बेस्ट एचडीआई वाला कंट्री कौन सा है? उसका राइट आंसर है सी, श्रीलंका। वो श्रीलंका है। हैप्पीनेस में चाहे ये आगे होगा पर एचडीआई में श्रीलंका भूटान से भी आगे है। Right answer is C, that is Sri Lanka. Next आठवां क्वेश्चन देखते हैं जी। आठवां क्वेश्चन, इनमें से कौन से वो देश है जो सार्क के पार्ट नहीं है पर वो सार्क पे एज ए ऑब्जर्वर स्टेटस का काम करते हैं? ऑब्जर्वर क्या होता है? जब भारत और भारत के ये पड़ोसी मुल्क आपस में बैठकर सार्क का सम्मेलन करते हैं तो इन पे कुछ अंतरराष्ट्रीय संगठन जो है वो अपनी ध्यान रखते हैं कि ये लोग क्या बात कर रहे हैं, कैसी नीतियां बनाने हैं। तो उस पे ऑब्जर्वर का स्टेटस इनमें से कौन से देशों के पास है? तो एक जापान और एक चाइना, ये दोनों एज ए ऑब्जर्वर स्टेटस का काम करते हैं। किसके लिए? सार्क। जब भी सार्क सम्मेलन होता है जापान और चाइना एज ए ऑब्जर्वर के तौर पे वहां वॉच करते हैं कि इन्होंने क्या बातचीत की, क्यों की, कैसे की। ये आठों तो कहीं दोस्त बन जाए पर दुनिया के लिए खतरा ना बन जाए। ऐसे, ऐसा नहीं कि हमारे संगठन पे ये ऑब्जर्वर है, हम भी दुनिया के बहुत से संगठनों के ऑब्जर्वर बनते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जी, नौवां क्वेश्चन। हाँ जी, बस ये मेरा Paid Group में यही टॉपिक रहता है, लिबरलिज्म, मार्क्सिज्म, गांधीज्म। आप देखो मैंने आपको पूरी की पूरे MCQ chapter wise topic wise कराए हैं। आप लोगों का कल का टॉपिक सभी स्टूडेंट्स का जो है मैं बता देता हूँ एमसीक्यू के लिए, आप लोग पढ़ के आना चाहो वो पढ़ के आना। कल का जो टॉपिक रहेगा स्टूडेंट्स आपका, उसका नाम है पॉलिटिकल पार्टीज इन इंडिया। खास तौर पे मैं इसकी, अ, स्टेट पार्टीज के ऊपर ज़्यादा फोकस करूंगा। उसके बाद मेरा एमसीक्यू में सिर्फ एक ही चैप्टर रह गया थ्योरीज का, Paid Group में भी और ओपन में भी सिर्फ थ्योरियां बच गई मेरे पास, बाकी सब कुछ खत्म हो गया है। साफ्ता एक ट्रेड एग्रीमेंट है, कौन से संगठन ने किया हुआ है ये? चार ऑप्शन आपके सामने है जी। साफ्ता नामक ट्रेड एग्रीमेंट इनमें से कौन से संगठन का है? साफ्ता ट्रेड एग्रीमेंट इनमें से कौन से संगठन ने किया है? आसियान कंट्रीज ने, सार्क कंट्रीज ने, एपेक ने या डब्ल्यूटीओ ने? ये सार्क जो आज साफ्ता, साफ्ता को हम लोग क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं South Asian free trade agreement. ये जो आठों देश है ना, इन सब ने मिलकर एक दूसरे के साथ ये कस्में खाई थी कि हम लोग 2016 तक एक दूसरे में जो माल एक्सपोर्ट करेंगे, एक दूसरे से जो माल इंपोर्ट करेंगे, ठीक, एक दूसरे से जो माल एक्सपोर्ट करेंगे, इंपोर्ट करेंगे, उस पे जीरो परसेंट कस्टम ड्यूटी लेंगे, जीरो परसेंट। मान लो भारत से कोई माल पाकिस्तान जा रहा है, भारत से माल श्रीलंका जा रहा है या बांग्लादेश जा रहा है, तो वो देश हमसे टैक्स नहीं लेंगे, उनका माल हमारे यहाँ आएगा तो हम लोग उनसे टैक्स नहीं लेंगे। ये ट्रेड एग्रीमेंट था, तो ये सार्क देशों ने ही किया था, ठीक है। साफ्ता, उसकी मैंने फुल फॉर्म भी लिख दी, South Asian South Asian Association for Regional Cooperation Free Trade Agreement. इसका टारगेट था 2016 तक का, पर जब आठ दोस्त खेल रहे होते हैं तो उनमें कुछ ना कुछ बच्चे शरारती होते हैं ना, उसकी वजह से वो खेल पूरा होता ही नहीं। तो इन आठ देशों में भी जो है ये एग्रीमेंट कभी लागू होते ही नहीं, क्योंकि कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स इनमें आई जाती है। दसवें नंबर पे है जी सार्क देशों के अंदर, सार्क देशों के अंदर सी का मतलब क्या है? सार्क देशों के अंदर सी का मतलब क्या है? What is the meaning of C in SAARC countries? SAARC देशों के अंदर सी का मतलब क्या है? कमेटी है, कॉमनवेल्थ है, कोऑपरेशन है या कुछ नहीं है? तो सार्क देशों में सी का मतलब है cooperation, South Asian Association for Regional Cooperation, cooperation इसका मतलब होता है, ठीक है। आप में से जिन्होंने ये टॉपिक नहीं पढ़ा हुआ था, आपके सिलेबस का टॉपिक है, इंटरनेट पे खुद सेल्फ स्टडी करके नोट्स बना लेना चाहे सार्क के बारे में। नेक्स्ट ग्यारहवां टॉपिक आओ जी, ग्यारहवां क्वेश्चन। उन्नीसवां सार्क सम्मेलन एक देश के अंदर होना था जो पोस्टपोन्ड हो गया क्योंकि इस सम्मेलन से पहले उरी अटैक हो गया था। उरी याद होगा ना आपको, जम्मू कश्मीर में उरी, उरी में अटैक हुआ था, एक टेररिस्ट अटैक। तो उसके बाद भारत इस देश में सम्मेलन में गया ही नहीं। वो कौन सा देश था जिसने 19वां सार्क सम्मेलन कराना था, पर 19वें सार्क सम्मेलन से जस्ट पहले उरी का हमला होता है और भारत इस सम्मेलन में जाने से मना कर देता है और भारत के साथ बाकी देश भी मना कर देते हैं। ये सम्मेलन था जी पाकिस्तान के अंदर, जो नहीं हुआ क्योंकि उससे पहले उरी का टेररिस्ट अटैक हुआ। तो भारत ने कहा कि हम टॉक एंड टेरर एक साथ नहीं चल सकते, टॉक एंड टेरर एक साथ नहीं चल सकते। एक तरफ ये देश टेरर फैला रहा है और दूसरी तरफ टॉक कर रहा है, तो इसीलिए हम लोग इस सम्मेलन का बायकॉट करते हैं। ये पाकिस्तान में होना था जो नहीं हुआ। 2016 के बाद कोई सम्मेलन सार्क का हुआ ही नहीं अभी तक। नेक्स्ट बारहवें क्वेश्चन पे आते हैं। ये तो सेम क्वेश्चन आ गया, 19वां सम्मेलन था। चलो आगे आओ, तेरहवां क्वेश्चन। अब हम लोग आगे बढ़ चुके हैं जी नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ चुके हैं आगे, डिसआर्मामेंट, हथियारों का निशस्त्रीकरण करना। आओ हम सब धरती के अलग-अलग देश एक साथ बैठे और एक दूसरे के साथ ये शपथ लें कि हम अपने हथियारों को खत्म कर देंगे। इससे पहले ये हथियार आप हम पे गिरो, हम आप पर गिरे, सबका नुकसान होने से बचे, आओ हथियारों को खत्म करें। इसको लेकर सबसे पहली द हेग पीस कॉन्फ्रेंस कौन से साल में हुई थी? आप सब जानते होंगे स्टूडेंट, द हेग एक शहर है नीदरलैंड का। कहाँ है? नीदरलैंड, यूरोप का देश है ना, नीदरलैंड का एक शहर है द हेग। उसमें एक पीस समझौता हुआ था कि हम धरती के सभी देश निशस्त्रीकरण करेंगे, हथियारों को खत्म करेंगे, इसकी होड़ को बढ़ावा नहीं देंगे ताकि मानवता बची रहे। ये कॉन्फ्रेंस कब हुई थी ये आपने बताना है, 1899 में हुई थी। जिन्होंने इसका ए आंसर दिया है उनका बिल्कुल सही आंसर है। दूसरा क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, चौदहवां क्वेश्चन, 1960 के दशक तक, मान लो 1965 तक, 1968 तक, दुनिया में ऐसे कितने देश थे जिन्होंने न्यूक्लियर बम की खोज कर ली थी? न्यूक्लियर बम की खोज करने वाले मिड 1960 तक कितने देश थे? तो वो 5 देश थे दुनिया में। 1965 तक United State of America, United Kingdom, Russia, China और फ्रांस, सिर्फ ये 5 ही देश थे जिन्होंने परमाणु बम की खोज कर रखी थी 1965 तक। तो याद रखना 1965 तक 5 ही देश थे जो परमाणु क्षमता वाले देश थे, जिन्होंने अपने आप को न्यूक्लियर इक्विप्ड कंट्री जो है वो घोषित किया था।
पंद्रहवां क्वेश्चन, ये इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, मैं चाहता हूं कि आप सभी इसके नोट्स खुद बनाओ इंटरनेट से, जितने ज्यादा बना सकते हो, इस पे क्वेश्चन आएगा आपको। Non proliferation of nuclear weapon treaty, देखो ट्रीटी का मतलब होता है समझौता करना, इसको इंग्लिश की वोकैबुलरी में जोड़ लो परमानेंट, समझौते को ट्रीटी कहा जाता है। एक non proliferation of nuclear weapon treaty, ठीक है, ये कब साइन हुई थी? इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन आपको पेपर में आने वाला क्वेश्चन है। पंद्रहवां क्वेश्चन, राइट आंसर है इसका डी, 1968 के अंदर, कि हम लोग सारी दुनिया परमाणु हथियारों को खत्म करेंगी, नष्ट करेंगी, एक दूसरे पे फोड़ने का काम हम लोग नहीं करेंगे इनको। तो राइट आंसर इसका डी है, 1968 में ये संधि साइन हुई थी। अब आपने बताना है कि ये एनपीटी लागू कब हुई थी। 1968 में इसको पूरी दुनिया के लिए ओपन कर दिया गया था कि आओ भाई आओ, अलग-अलग देश के लोगों आओ, इस संधि को साइन करो और कसम खाओ कि परमाणु बम हम किसी पे नहीं गिरेंगे। तो एनपीटी लागू होगी थी 1970 में, 1968 में तो इसको साइन किया गया और 1970 के अंदर इसको क्या कर दिया गया, फिर लागू कर दिया गया। क्या कर दिया गया? लागू कर दिया गया। सतारवां क्वेश्चन है, अब ये भी वेरी इंपॉर्टेंट, मैं चाहता हूं कि आप लोग इसकी भी जरूर सेल्फ स्टडी करो और खुद के नोट्स बनाओ। न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप, इस पे से क्वेश्चन आ सकते हैं आपको। दुनिया के वो देश जो परमाणु ईंधन पैदा करते हैं, जो परमाणु टेक्नोलॉजी डेवलप करते हैं, उनसे रिलेटेड इक्विपमेंट्स बनाते हैं, न्यूक्लियर रिएक्टर्स बनाते हैं, उन सब देशों के समूह को न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप कहा जाता है। ये फिर आपस में कमिटमेंट करते हैं ना कि हम लोग किसी गलत देश के हाथ परमाणु बम ना दे दें, कहीं वो बिजली पैदा करने की बजाय बम पैदा करके और आस पड़ोस वालों को उड़ा दे, तो एक दूसरे पे नियंत्रण रखेंगे। न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप का गठन कब हुआ, ये भी आप सेल्फ स्टडी में जरूर करना, एनएसजी, इसको स्टडी कर लेना, नोट्स बनाना। सतारवें का राइट आंसर है ए 1974। क्या आंसर है? 1974। न्यूक्लियर सप्लायर, सप्लायर ग्रुप का गठन हुआ था 1974 है। सारे जने बी बताए जा रहे हैं, कमाल होगी पांडे साहब, ये तो मेरे को सर्च करना पड़ेगा। एनएसजी, एनएसजी का गठन कब हुआ? सारे जने बी बता रहे हैं, तो चेक कर लेते हैं एक बार। न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप 1974 में बना था। हाँ जी, सारों ने गलत बता दिया। 1974 राइट आंसर है जी, A is the right answer.
हाँ जी, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं जी, अठारहवां क्वेश्चन। अठारहवां क्वेश्चन है, भारत में नेशनल टेक्नोलॉजी डे कब मनाया जाता है? नेशनल टेक्नोलॉजी डे कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय technology day, national technology day कब मनाया जाता है भारत में, ये आप लोगों ने बताना है। चार ऑप्शन है, 9 मई, 10 मई, 11 मई के 12 मई। नेशनल टेक्नोलॉजी डे भारत में 11 मई को मनाया जाता है और याद रखना पहली बार 1999 में बना था, 1999 में, आज से लगभग 21 साल पहले इसको पहली बार बनाया गया था। इसका मकसद था भारत के बच्चों में विज्ञान और टेक्नोलॉजी की भावना को प्रमोट करना। हमारे देश के साइंटिस्ट और इंजीनियर्स ने जो कंट्रीब्यूशन की है उनकी अचीवमेंट को याद रखना। ये दिन सुजेस्ट किया गया था भारत के पूर्व भारत रत्न प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के द्वारा। और क्योंकि हमने इस दिन ना न्यूक्लियर बम का एक्सपेरिमेंट किया था पोखरण में। नेशनल टेक्नोलॉजी डे क्यों बनता है? क्योंकि इस दिन हमने कौन सा एक्सपेरिमेंट किया था? पोखरण के अंदर न्यूक्लियर बॉम्ब एक्सपेरिमेंट 11 मई 1998 में, इसलिए 99 से इसको बनाया जा रहा है। आप लोगों का जब ये पेपर हो जाए ना मास्टर कैडर वाला, उससे अगले दिन आकर फिल्म देख लेना। एक फिल्म का नाम है पोखरण, आपको पता लगेगा कि भारत ने किस तरह से परमाणु एक्सपेरिमेंट किया। Wonderful movie. चलो नेक्स्ट 19वां question, who is known as the father of nuclear energy in India? Bharat ਵਿਚ ਪਰਮਾਣੂ ਊਰਜਾ ਦਾ ਪਿਤਾ ਕਿਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? Who is known as the father of nuclear energy in India? चार ऑप्शन है, सही तुक्का मारो, सही बता दोगे। Right answer is D, Homi Bhabha. तो राइट आंसर इसका डी है जी, होमी भाभा को न्यूक्लियर ऊर्जा, परमाणु ऊर्जा का पिता कहा जाता है। होमी जहांगीर भाभा जो है वो भारत के न्यूक्लियर साइंटिस्ट थे, फाउंडिंग डायरेक्टर भी है Tata institute of fundamental research, आज जिसे हम लोग भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर बोलते हैं, जो मुंबई के अंदर है। होमी भाभा जी को भारत का दूसरा सबसे बड़ा highest civilian award Padma Bhushan, Adams prize भी मिला हुआ है। तो राइट आंसर है जी इसका होमी भाभा। बीसवां क्वेश्चन, इनमें से भारत की वो महान शख्सियत कौन सी है जिन्होंने निशस्त्रीकरण को कहा कि सही है? हाँ जी, जिन्होंने ये कहा कि निशस्त्रीकरण, हाँ जी निशस्त्रीकरण बिल्कुल सही है, जिन्होंने ये कहा वो कौन थे? हु फेवर्ड, किन्होंने कहा? इनमें से किसने ये कहा कि डिसआर्मामेंट इन इंडिया, इंडिया की तरफ से निशस्त्रीकरण को सही कहने वाले व्यक्ति थे पंडित जवाहरलाल जी नेहरू। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने कहा था कि ये जो सारी दुनिया एक दूसरे के साथ संधियां कर रही है कि हथियार खत्म करो, हथियार खत्म करो, ये सही है, ऐसा कहने वाले जवाहरलाल जी नेहरू थे। नेक्स्ट, दुनिया का सबसे पहला देश कौन सा था जिसने परमाणु बम का सफल परीक्षण किया? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है, जापान, अमेरिका, रशिया या Pakistan. Which among the following is the first country in the world who, who performed successful nuclear explosion? नाम है जी अमेरिका। अमेरिका ही वो देश था। Right answer is B. बाईसवां क्वेश्चन है जी, on which city of Japan America drop bomb on 6 अगस्त? हाँ जी, on which city of Japan, Japan के कौन से शहर पर अमेरिका ने परमाणु बम गिरा था 6 अगस्त 1945 को? कौन सा शहर था? टोक्यो, नागासाकी, हिरोशिमा या ओसाका सिटी? चार शहरों के नाम मैंने आपके सामने लिखे हैं। तो वो गिरा था हिरोशिमा पर 6 अगस्त 1945 में हिरोशिमा और 9 अगस्त 1945 में नागासाकी। ठीक है, और फिर अमेरिका को पता लग गया था कि यार ये बम तो चलते हैं वाकई। उन्होंने एक्सपेरिमेंट ही किया था एक तरीके का कि चल गया तो पता चल जाएगा, नहीं चला तो पता चल जाएगा, और वो चल गए। आप सोचो लाखों लोग मारे गए। आज इन बातों को 70 साल से ज़्यादा टाइम हो चुका है। आज के जो परमाणु बम है वो उस जमाने से भी सोचो कितने ज़्यादा शक्तिशाली है। उसके बाद धरती पे कभी नहीं चले परमाणु बम। आज के बम आर फार मोर, मल्टीप्लाई कर दो इनसे, इतने पावरफुल है। बाईसवें का राइट आंसर सी। तेईसवां क्वेश्चन, वो कौन सा साल था in which year partial test ban treaty को इंप्लीमेंट किया गया? ये भी एक समझौता था कि हम सारे देश एक दूसरे पे परमाणु बम नहीं गिरेंगे। ये समझौता भी कब साइन हुआ था? ये राइट आंसर है जी 1963। इसके बारे में भी अगर आप इंटरनेट पे सेल्फ स्टडी करना चाहो जरूर करो, पार्शियल टेस्ट बैन ट्रीटी।
कल हमारा टॉपिक पॉलिटिकल पार्टीज है जी, कल का राजनीतिक पार्टियां कल पढ़ेंगे, कल मजेदार टॉपिक होगा। चौबीसवां क्वेश्चन है, भारत ने अपना पहला परमाणु एक्सपेरिमेंट कौन से साल में किया था? It is important question. चार ऑप्शन है, 1973, 1974, 1975, 1976। भारत ने अपना सबसे पहला परमाणु एक्सपेरिमेंट कौन से साल के अंदर किया था? चार ऑप्शंस आप लोगों के सामने। चौबीसवें का राइट आंसर क्या आएगा जी? B is the right answer, B is the right answer. In which year India tested first nuclear experiment? 1974। ये किसके टाइम में हुआ था? श्रीमती इंदिरा गांधी। जब भारत की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी तब भारत ने पहली बार परमाणु का एक्सपेरिमेंट 1974 के अंदर किया था। और उस वक्त 1974 में जब न्यूक्लियर एक्सपेरिमेंट किया गया तो वो जो बम फोड़ के देखा गया उसका नाम क्या था? लिटिल बॉय था, फैट मैन था, ये तो नहीं हो सकते क्योंकि ये तो जापान के ऊपर जो बम गिरे थे उनका नाम था। इसका नाम था स्माइलिंग बुद्धा। 1974 में इंदिरा गांधी जी द्वारा जो परमाणु एक्सपेरिमेंट किया गया उसका नाम था, बम का नाम स्माइलिंग बुद्धा। पच्चीसवें का राइट आंसर है डी। नेक्स्ट छब्बीसवां क्वेश्चन, भारत ने अपना दूसरा सफल न्यूक्लियर परीक्षण कब किया? Second nuclear explosion experiment Bharat का कब हुआ था? कौन सा साल था? सेकंड न्यूक्लियर एक्सपेरिमेंट भारत ने अपना कब किया? चार ऑप्शन है जी, चौहत्तर, चौरासी, बानवे के अठानवे। राइट आंसर है 1998, सन उन्नीस सौ अठानवे में किया था और श्री अटल बिहारी वाजपेयी थे तब, अटल बिहारी वाजपेयी जी थे तब, उनके टाइम में हुआ था 1998 में। सत्ताईसवां क्वेश्चन, आज तक, बस लास्ट दो क्वेश्चन रहे हैं जी, आज तक दुनिया के अंदर टोटल कितनी न्यूक्लियर सिक्योरिटी समिट हो चुकी है? न्यूक्लियर सिक्योरिटी समिट आज तक दुनिया में टोटल कितनी हो चुकी है? मतलब न्यूक्लियर बम ना यूज करो, ना बनाओ, ऐसे ही एक दिन नुकसान हो जाएगा सबका, क्या फायदा। इन चीजों को लेकर सबसे पहले, अ, सबसे पहला नहीं, टोटल कितने सबमिट आज तक हो चुके हैं? टोटल आज तक इसके सम्मेलन हो चुके हैं जी चार। कितने हो चुके हैं? चार। बस खत्म। Thank you very much. आज के हमारा सारे क्वेश्चन खत्म हुए जी। कल हम लोग पॉलिटिकल पार्टीज की बात करेंगे और कल आप देखना कि मैंने आपको पूरा सिलेबस एमसीक्यू में करा दिया, टॉपिक वाइज, चैप्टर वाइज, पूरा, सिर्फ एक चैप्टर छोड़ के, वो है थ्योरीज। वो मैं पहले Paid Group के अंदर कवर कर दूं थ्योरी के अंदर, फिर सभी को आप लोगों को उसके एमसीक्यू कराऊंगा बढ़िया से। उससे अगला टारगेट हमारा होगा पिछले दोनों पेपर सॉल्व करना, दो मॉक टेस्ट कंडक्ट करना। ये मॉक टेस्ट आप लोगों को मिल जाएंगे किसमें? व्हाट्सएप ग्रुप में, व्हाट्सएप ग्रुप में। तो व्हाट्सएप ग्रुप आप लोग सारे ज्वाइन रखना। एनटीटी का अभी तक सिलेबस नहीं आया, जो तिरासी सौ तिरानवे पोस्टें हैं, जैसे ही आएगा उसके बैच शुरू करेंगे। Punjab police sub inspector, Punjab patwari की जॉब्स की प्रिपरेशन भी हम लोग वेरी सून स्टार्ट करने जा रहे हैं। पंजाबी में पीडीएफ कल भेज दूंगा आपको सौ परसेंट। अब तो बहुत दिन हो गए मुझे कहते हुए ऐसे, है ना, कल सेंड कर दूंगा, डोंट वरी। चलो, thank you very much students, good night. कल मिलेंगे सबके साथ same time. Bye, take care.